बिग बॉस में sumbul ने fahmaan को लेकर कुछ ऐसा कह दिया है जिससे दोनों के फैंस काफी खुश हो गए हैं। Sumbul ने कहा, अगर Fahmaan Khan 40 साल की उम्र में भी अनमैरिड रहते हैं तो उन्हें भी अपने लिए कोई नहीं मिलेगा, तो वो fahmaan से शादी कर लेगी। ऐसा टिपिकल बेस्ट फ्रेंड कहते हैं। Hey hello guys, welcome to our channel. Bigg Boss 16 के यंग स्टार sumbul touqeer khan की जबरदस्त चर्चा है। चाहे उनका गेम में कम योगदान हो, फिर भी सोशल मीडिया पर sumbul ही छाई रहती हैं। Sumbul के वीक गेम को सपोर्ट करने पिछले दिनों उनके दोस्त Fahmaan Khan शो में आए थे। टीवी शो के बाद बिग बॉस में उनकी जोड़ी काफी पसंद की गई थी। Sumbul और fahmaan के अफेयर की भी काफी खबरें आती रहती है, पर दोनों एक दूसरे को अपने अच्छा दोस्त बताते हैं। बीते एपिसोड में Sumbul ने fahmaan को लेकर ऐसा कुछ कह दिया जिससे दोनों के फैंस हो जाएंगे काफी खुश। शो में रिलेशनशिप को लेकर बातचीत हो रही थी। अब्दू रोजिक ने Sumbul को Fahmaan Khan के नाम को लेकर टीज किया। अब्दू ने fahmaan को सामान कहा। Sumbul इससे ऑफेंड हो गई। उन्होंने कहा, fahmaan को जो भी ऐसा बुलाते हैं वो अपसेट हो जाती हैं। Sumbul को अपसेट होता देख अब्दू ने वादा किया कि वो अब से Fahmaan Khan का नाम का मजाक नहीं उड़ाएंगे। Sumbul ने कहा, अगर Fahmaan Khan 40 साल की उम्र में भी अनमैरिड रहते हैं और उन्हें भी अपने लिए कोई नहीं मिलेगा तो वो fahmaan से शादी कर लेंगी। Sumbul के fahmaan से शादी करने वाली बात सुन दोनों के फैंस एक्साइटेड हो गए हैं। वैसे भी Sumbul और fahmaan को साथ देखना वालों की कमी नहीं है। सीरियल इमली में दोनों ने साथ में काम किया था, तभी से दोनों का तगड़ा फैन बेस बन गया है। अब Sumbul और fahmaan की शादी कभी होगी या फिर दोनों बेस्ट फ्रेंड ही रहेंगे, इसके बारे में तो अभी कुछ कहा नहीं जा सकता है। बात करें sumbul touqeer khan की, तो बिग बॉस में उनकी जर्नी और योगदान खास नहीं रही है। Sumbul ने शो में आते ही जिस तरह शालीन भनोट के नाम का की माला जपी है, उससे उन पर ही बैकफायर किया गया। Sumbul का गेम कमजोर हुआ है। देखना होगा पिता सलमान खान Fahmaan Khan के समझाने के बाद Sumbul के गेम में आने वाले दिनों में कितना बदलाव दिखता है। तो दोस्तों, इसको लेकर क्या है आपकी राय? Fahmaan Khan के आने के बाद आपको क्या लगता है कि sumbul touqeer khan का गेम कितना चेंज हो गया है या फिर वो वैसे ही खेल रही है? तो दोस्तों, इसको लेकर क्या है आपकी राय, कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।